हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. इस Current Affairs वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट है तेरह राज्यों में जो गवर्नर या कहें एक यूनियन टेरिटरी में लेफ्टिनेंट गवर्नर वो चेंज हुए, नए बने हैं, तो कौन-कौन से हैं मैप के थ्रू आपको बताएंगे, एक एक राज्य की खासियत भी बताएंगे, गवर्नर कौन है नए और डिटेल भी। इसके अलावा भी कई और क्वेश्चन है, सब पर चर्चा होगी दोस्तों, तो पूरा जरूर देखना, थोड़ा लंबा वीडियो जरूर होगा ये। अब उससे पहले आपको बता दूं कि बीपीएससी का एग्जामिनेशन हुआ है सिक्सटी एट्थ और ये जो प्रारंभिक परीक्षा थी बारह फरवरी को, और उसमें शानदार क्वेश्चंस टकराए हमारे। आप देख रहे हैं इसमें, इसमें जो कलर घिरा हुआ है वो दिखाऊंगा मैं। ये इस तरह के जो मैंने आपको Current Affairs बताए, Current Affairs तकरीबन इस एग्जामिनेशन में उनतीस आए और अट्ठाईस जो हमने बताए थे, हमने जो पढ़ाए थे, उन सब में से क्वेश्चंस आए हैं जो जो ये रेड कलर में घिरा हुआ है वो सब। कुछ उदाहरण के तौर पर जैसे मैं बताऊं कि आ, जो एक उपन्यास है उसे बुकर प्राइज़ मिला था, तो कौन सा है उन सब के बारे में। इसके अलावा जो दुनिया का सबसे बड़ा जो ज्वालामुखी है उस पर डिटेल मैंने बताया था, मैप के थ्रू बताया था, ग्राफिक्स के थ्रू बताया था, वो सब क्वेश्चन आए हैं। आ, परम कामरूप जो सुपर कंप्यूटर राष्ट्रपति ने अनावरण किया उसके बारे में क्वेश्चन आया है। इंडिया पोस्ट पेमेंट ने आ, किस जगह पर फ्लोटिंग वित्तीय साक्षरता शिविर आयोजित की उसके बारे में मैंने डिटेल में बताया था, फोटोग्राफ, वीडियो, इन सब के ज़रिए। ठीक है, ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा जो डोनी पोलो हवाई अड्डा है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आए और इसमें तो मैंने पूरा ग्राफिक्स, वीडियो, इन सब का इस्तेमाल करते हुए सब कुछ बताया था आपको। ठीक है, इसके अलावा जो स्वच्छ सर्वेक्षण है इसके बारे में पूरा डिटेल था, उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आए हैं वो हैं। युवा टू पॉइंट ज़ीरो जो योजना है उसके बारे में डिटेल बात की थी, किस मंत्रालय से है, क्या है, ओके। और भी कई सारे क्वेश्चन हैं, ट्वेंटी एट क्वेश्चन, मतलब टोटल जो डेढ़ सौ क्वेश्चन थे BPSC Exam में, उसमें से उनतीस क्वेश्चन Current Affairs के थे और अट्ठाईस क्वेश्चन हमारे जो हमने बताए थे वो सब टकराए हैं। और इसका पीडीएफ भी अवेलेबल है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, चेक कर लेना और वहाँ देख लेना कौन-कौन सा रेड कलर में है वो सारे क्वेश्चन। अच्छा, बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं ना उन सब ने मैसेज भेजे हैं, वीडियोस पे कमेंट किए हैं कि शानदार एग्जामिनेशन गया है। और आपको बता दूं कि जो मेंबरशिप लिया हुआ था जिन्होंने, उनको Current Affairs का पीडीएफ वीकली, मंथली, क्वार्टरली, ईयरली ये सब मिलता है। पिछले साल के भी मॉक टेस्ट और टेस्ट सीरीज़ है। खासतौर पे Current Affairs को फोकस करते हुए हम लोग तैयारी करवाते हैं और शानदार इस बार एग्जामिनेशन में, मतलब क्या बताऊं, बड़ी खुशी होती है जब आप लोग बताते हो कि किस तरीके से क्वेश्चन आए। तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, मेंबरशिप है, अगर आपने नहीं लिया तो डिस्क्रिप्शन देख लेना और व्हाट्सएप पर इसका मैसेज भी कर सकते हैं व्हाट्सएप पे आप। चलिए शुरू करते हैं और अब गवर्नर एक एक करके जो तेरह राज्यों यूनियन टेरिटरी में जो बदले हैं उन सब के बारे में बात करेंगे मैप के थ्रू।
तो पहला क्वेश्चन लेते हैं, बिहार के नए Rajyapal का नाम बताएं। कौन है नए गवर्नर? मैप में यहाँ पर रहा बिहार। आंसर होगा राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। ठीक है, फोटोग्राफ मेरे बगल में आप देख रहे हैं। इससे पहले भी वो गवर्नर थे, कहाँ के? हिमाचल प्रदेश के गवर्नर थे और अब वो बिहार के गवर्नर हो गए हैं। ठीक है, इससे पहले बिहार के गवर्नर कौन थे? फगू चौहान, उनको मेघालय भेज दिया गया है। ठीक है, राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर नाम ध्यान रखना है। गोवा के मुख्य तौर पर रहने वाले हैं, वो भाजपा के महासचिव रह चुके हैं। ठीक है, तो बिहार के मुख्यमंत्री कौन है अभी? नीतीश कुमार और नए गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। राजधानी पटना है। राज्य का गठन कब हुआ था? 22 मार्च 1912 को। और पड़ोसी देश से किससे सीमा लगती है? नेपाल। पड़ोसी राज्य कौन कौन सा है? उत्तर प्रदेश है, झारखंड है, पश्चिम बंगाल। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, झारखंड के नए गवर्नर कौन बन गए हैं? झारखंड के नए Rajyapal, मैप में यहाँ पर रहा ये झारखंड। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर है सीपी राधाकृष्णन। नाम ध्यान में रखना है आपको। और फोटोग्राफ ये रहा, सीपी राधाकृष्णन। तमिलनाडु के मूलतः वो लीडर हैं, बीजेपी के लीडर हैं और दो बार कोयम्बटूर से लोकसभा के लिए चुने जा चुके हैं, सांसद रह चुके हैं और तमिलनाडु के वहाँ पर बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं। तो अब झारखंड के अब वो गवर्नर हैं। क्या नाम है इनका? सीपी राधाकृष्णन। इन्होंने किसकी जगह ली है? रमेश बैस की जगह ली है। रमेश बैस को महाराष्ट्र भेज दिया गया है। ठीक है, तो झारखंड में इस वक्त मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन। और नए गवर्नर हैं सीपी राधाकृष्णन। राजधानी रांची है। राज्य कब बना था? 15 नवंबर 2000 को, बिहार से अलग होकर। पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं? तो बिहार है, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन लेते हैं, छत्तीसगढ़ के नए गवर्नर का नाम बताएं। कौन है छत्तीसगढ़ के नए Rajyapal? और मैप में यहाँ पर रहा, ये रहा छत्तीसगढ़। इसका आंसर होगा विश्वभूषण हरिचंदन। ठीक है, नाम आपने सुना होगा। और इससे पहले कहाँ के गवर्नर थे ये? आंध्र प्रदेश के गवर्नर थे। अब इनको छत्तीसगढ़ का गवर्नर बना दिया गया है। 84 ईयर के हैं और उड़ीसा के रहने वाले हैं। भुवनेश्वर चिल्का विधानसभा से विधायक रह चुके हैं, उड़ीसा बीजेपी के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। तो उनको बनाया गया था इससे पहले कहाँ का गवर्नर? आंध्र प्रदेश का। और अब छत्तीसगढ़ का गवर्नर इनको बना दिया गया है। छत्तीसगढ़ में इससे पहले कौन गवर्नर थे? तो अनुसुईया उइके। ओके, तो उनको मणिपुर भेज दिया गया है। और अब छत्तीसगढ़ में है विश्वभूषण हरिचंदन। ओके, और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन है अभी? भूपेश बघेल। तो नए गवर्नर कौन हो गए हैं? विश्वभूषण हरिचंदन। राजधानी क्या है? रायपुर। और राज्य का गठन कब हुआ था? 1 नवंबर 2000 को। ठीक है, पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं छत्तीसगढ़ के? तो इसके पड़ोसी राज्य हैं झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा।
अगला क्वेश्चन लेते हैं, महाराष्ट्र के नए गवर्नर कौन है? महाराष्ट्र के नए Rajyapal, मैप में यहाँ पर रहा महाराष्ट्र। इसका आंसर होगा रमेश बैस। ओके, क्या नाम है? रमेश बैस। और फोटोग्राफ ये रहा। रमेश बैस इससे पहले भी गवर्नर थे, कहाँ के? तो वो झारखंड के गवर्नर थे और त्रिपुरा के भी गवर्नर वो रह चुके थे। तो अब उनको महाराष्ट्र की कमान दी गई है। रमेश बैस मुख्य तौर पर छत्तीसगढ़ के रहने वाले हैं, सात बार वो सांसद रह चुके हैं और अब वो महाराष्ट्र के गवर्नर हो गए हैं। तो महाराष्ट्र के गवर्नर के तौर पर उन्होंने किसकी जगह ली है? तो भगत सिंह कोश्यारी इससे पहले गवर्नर वही थे और कुछ वक्त से विवादों में थे कोश्यारी, भगत सिंह कोश्यारी। छत्रपति शिवाजी महाराज पर उन्होंने कुछ बयान दिया था, उसको लेकर काफ़ी विवाद हुआ था और फिर गृह मंत्री को उन्होंने पत्र लिखा था और मार्गदर्शन मांगा, मांगा था कि उन्हें पद पर रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। बाद में उन्होंने इस्तीफा दे दिया। ओके, तो महाराष्ट्र की बात कर रहे हैं, नए गवर्नर ये हैं। मुख्यमंत्री अभी कौन है? एकनाथ शिंदे। नए गवर्नर रमेश बैस। राजधानी मुंबई है। राज्य का गठन कब हुआ था? एक मई 1960 को। और इसके पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं? तो गुजरात है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, तेलंगाना है, कर्नाटक और गोवा। ठीक है, जो भी बता रहा हूँ मैं उसका पूरा डिटेल में पीडीएफ अवेलेबल है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना या Sarkari Job News का जो ऐप है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश के नए Rajyapal का नाम बताएं। आंध्र प्रदेश के मामले में काफ़ी ये रहा आंध्र प्रदेश, ठीक है, यहाँ पर, और उसकी बहुत ज़्यादा चर्चा है आंध्र प्रदेश के नए गवर्नर को लेकर। नाम क्या है उनका? S abdul nazeer. Supreme court के वो रिटायर्ड जज हैं। अभी हाल ही में आ, करीब 40 दिन पहले, 40 से 41 दिन हुए, 4 जनवरी 2023 को सुप्रीम कोर्ट से वो रिटायर हुए थे और उनको अब आंध्र प्रदेश का गवर्नर बना दिया गया है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में वो जज थे और 4 जनवरी 2023 को वो रिटायर हुए हैं। ठीक है, और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जस्टिस नज़ीर वो राम मंदिर पर जो फैसला देने वाली जो बेंच थी ना सुप्रीम कोर्ट की, उसके एक सदस्य थे और उन्होंने मंदिर निर्माण के पक्ष में फैसला दिया था। ट्रिपल तलाक का जो फैसला हुआ था उस बेंच में भी शामिल थे। और कुछ वक्त पहले अब्दुल नज़ीर ने ही पांच जजों की जो पीठ थी सुप्रीम कोर्ट में उसका नेतृत्व किया था, जिसमें नोटबंदी के मामले में सुनवाई हुई थी। 2016 में जो नोटबंदी हुई थी उस मामले में, और उन्होंने बहुमत से जो फैसला सुनाया था, बहुमत की राय हुई थी कि नोटबंदी उचित तरीके से केंद्र सरकार ने लागू किया था। ठीक है, तो अब S abdul nazeer वो आंध्र प्रदेश के गवर्नर हो गए हैं और उन्होंने किसकी जगह ली है? बिस्वा भूषण हरिचंदन की। और बिस्वा भूषण हरिचंदन को कहाँ भेजा गया है? वो उनको छत्तीसगढ़ भेजा गया है। छत्तीसगढ़ के गवर्नर है बिस्वा भूषण हरिचंदन। और अब आंध्र प्रदेश के गवर्नर S abdul nazeer. ठीक है, तो आंध्र प्रदेश के अभी इस वक्त मुख्यमंत्री कौन है? वाई एस जगन मोहन रेड्डी। नए गवर्नर तो S abdul nazeer हो गए हैं। राजधानी क्या है आंध्र प्रदेश की? तो वैसे तो अमरावती पहले से घोषित है, फिर ये घोषित हुआ कि वहाँ तीन राजधानी होंगी। फिर से अभी हाल ही में वहाँ की राज्य सरकार ने ये कहा कि विशाखापत्तनम को हम वहाँ ऑफिशियल राजधानी बना रहे हैं। ठीक है, हालांकि उसकी पूरी प्रक्रिया होती है, केंद्र सरकार से मंजूरी वगैरह लेनी होती है, तो वो लंबी प्रक्रिया चलेगी। पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं आंध्र प्रदेश के? तो उड़ीसा है, छत्तीसगढ़ है, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु। अब बात करते हैं जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं जहां पर बदलाव हुए हैं गवर्नर के। तो क्वेश्चन होगा सिक्किम के नए गवर्नर कौन है? सिक्किम के गवर्नर, सिक्किम कहाँ है मैप में? यहाँ पर ये रहा सिक्किम, ठीक है। और इसकी सीमा कहाँ से लगती है? चाइना और उधर नेपाल। तो इसका आंसर क्या होगा? सिक्किम के नए गवर्नर लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। क्या नाम है? लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। फोटोग्राफ ये रहा। भाजपा के उत्तर प्रदेश इकाई के उपाध्यक्ष अभी तक हैं, मतलब अब तो इस्तीफा दे रहे होंगे वो, और आप गवर्नर बन जाएंगे। राष्ट्रपति ने उनकी नियुक्ति का आदेश जारी कर दिया है। और विधान परिषद के सदस्य हैं उत्तर प्रदेश के बीजेपी से। आदिवासी बहुल जो सोनभद्र है उसके वो मूल निवासी हैं उत्तर प्रदेश के, और वो वाराणसी में उनका पूरा परिवार रहता है। ओके, और अब सिक्किम का नया गवर्नर उनको बना दिया गया है। और उन्होंने किनकी जगह ली है? तो गंगा प्रसाद जो चौरसिया वो गवर्नर थे पहले, तो उनकी जगह अब इनको बनाया गया है लक्ष्मण प्रसाद आचार्य उनको। ओके, सिक्किम वहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? प्रेम सिंह तमांग। नए गवर्नर लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। राजधानी क्या है? गंगटोक है। राज्य का दर्जा कब मिला था? भारतीय संघ में शामिल हुआ था कब? 16 मई 1975 को। पड़ोसी देश से सीमा किस किस से मिलती है? चीन और नेपाल। पड़ोसी राज्य कौन सा है इसका? पश्चिम बंगाल। ओके, यहाँ है सिक्किम। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, अरुणाचल प्रदेश के नए गवर्नर कौन बन गए हैं? नए Rajyapal अरुणाचल प्रदेश के। अरुणाचल प्रदेश कहाँ है मैप में? यहाँ पर रहा। ठीक है, इसका आंसर होगा retired lieutenant general Kaivalya Trivikram Parnaik. ठीक है, थोड़ा लंबा नाम है, वैसे ये नाम है, बाकी तो इनका रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल हैं वो, और अब वो बन गए हैं गवर्नर। कहाँ के? अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर बन गए हैं। और फोटोग्राफ आप देख रहे हैं, सेना से रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल हैं। राष्ट्रपति ने, द्रौपदी मुर्मू ने उनको किन की जगह? बी डी मिश्रा की जगह अरुणाचल प्रदेश का गवर्नर नियुक्त किया है। अब बी डी मिश्रा को कहीं और भेज दिया गया है, वो भी बताएंगे अगले क्वेश्चन में। ठीक है, इनके बारे में बताऊं, कैवल्य त्रिविक्रम परनाइम ये मुख्य तौर पे महाराष्ट्र के रहने वाले हैं और इंडियन आर्मी में जब वो काम कर रहे थे, सेवा दे रहे थे, उस वक्त जो उत्तरी कमांड है यानी नॉर्दर्न कमांड है उसके चीफ रह चुके हैं।
ओके, तो अरुणाचल प्रदेश उसके मुख्यमंत्री इस वक्त कौन है? मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू। नए governor retired lieutenant general Kaivalya Trivikram Parnaik, नाम ध्यान रखना है आपको। राजधानी क्या है? ईटानगर है, ठीक है। और राज्य का दर्जा कब मिला था इसे, अरुणाचल प्रदेश को? तो 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी, 20 फरवरी 1987 को। और उससे पहले केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा था। पहले इस राज्य को नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी यानी नेफा के नाम से जाना जाता था। ओके, और पड़ोसी देश से सीमा कहाँ से लगती है? तो चीन और म्यांमार से। पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं? असम और नागालैंड, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, असम के नए गवर्नर कौन बन गए हैं? क्या नाम है असम के नए गवर्नर का? असम मैप में यहाँ पर रहा, ये रहा असम। इसका आंसर होगा गुलाब चंद कटारिया, ठीक है। राजस्थान के लोग इनको जानते होंगे, राजस्थान बीजेपी के लीडर हैं वो और नेता प्रतिपक्ष रह चुके हैं वहाँ पर, 8 बार विधायक रह चुके हैं। राष्ट्रपति ने अब उनको असम का गवर्नर नियुक्त किया है। और किनकी जगह नियुक्त किया है? तो जगदीश मुखी की जगह। इससे पहले जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर थे, लेकिन अब, अब कौन हो गए हैं? गुलाब चंद कटारिया। असम के मुख्यमंत्री इस वक्त कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। असम की राजधानी क्या है? दिसपुर। राज्य का दर्जा कब मिला था? 26 जनवरी 1950 को। किस पड़ोसी देश से सीमा लगती है इसकी? तो बांग्लादेश और भूटान। पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं? पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय, कई राज्यों से। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अब बात करते हैं नागालैंड की। नागालैंड के नए गवर्नर कौन हैं? नागालैंड कहाँ पर है? मैप में दिखा देते हैं आपको। यहाँ पर रहा नागालैंड, ये वाला जो हिस्सा है ये है नागालैंड, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में। तो इसका आंसर होगा ला गणेशन। इससे पहले भी वो गवर्नर थे ला गणेशन, कहाँ के? मणिपुर के गवर्नर थे, ठीक है। इसी के ठीक यहाँ पर ये वाला हिस्सा है मणिपुर और ये है नागालैंड। तो नागालैंड के अब गवर्नर हो गए हैं ला गणेशन, ठीक है। और इससे पहले वो पश्चिम बंगाल का जो गवर्नर का अतिरिक्त प्रभार है वो भी संभाल चुके हैं, जब जगदीप धनखड़ वो उपराष्ट्रपति बने और उन्होंने इस्तीफा दिया था Rajyapal के पद से पश्चिम बंगाल के, तब उनको यानी ला गणेशन को तत्काल रूप से प्रभाव से उनको वहाँ का प्रभारी बनाया गया था। तो अब वो नागालैंड के Rajyapal बन गए हैं। उन्होंने किसकी जगह ली है? तो जगदीश मुखी की जगह ली है। तमिलनाडु में बीजेपी के लीडर रह चुके हैं ला गणेशन और अब वो नागालैंड के गवर्नर हैं। नागालैंड में फोटोग्राफ ये रहा ला गणेशन का।
नागालैंड के मुख्यमंत्री कौन है? नेफ्यू रियो। और नए गवर्नर ला गणेशन। राजधानी क्या है? कोहिमा। राज्य का गठन कब हुआ था? 1 दिसंबर 1963 को, फर्स्ट दिसंबर 1963 को। पड़ोसी देश से सीमा कहाँ से लगती है? तो ये रहा म्यांमार इधर से। पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं? तो इसके पड़ोसी राज्य हुए अरुणाचल प्रदेश, असम और मणिपुर। अब बात कर लेते हैं मणिपुर की। मणिपुर के नए गवर्नर कौन बन गए हैं, नए Rajyapal? मैप में मैंने बताया आपको, यहाँ रहा ये मणिपुर। आंसर का इसका अनुसुईया उइके, ठीक है, अनुसुईया उइके। इससे पहले वो कहाँ की गवर्नर थी? छत्तीसगढ़ की गवर्नर थी। अब इनको मणिपुर भेजा गया है, मणिपुर की गवर्नर हो गई हैं। और किसकी जगह ली है उन्होंने? ला गणेशन की जगह ली है। ला गणेशन को कहाँ भेजा गया है? इससे पहले वाला क्वेश्चन था, नागालैंड का गवर्नर उनको बनाया गया है, ठीक है। तो अनुसुईया उइके अब वो मध्य प्रदेश में बीजेपी के लीडर रह चुकी हैं, वहाँ मंत्री भी रह चुकी हैं। अब वो गवर्नर हो गई हैं कहाँ की? मणिपुर की, ठीक है। मैप में मणिपुर ये आप देख रहे हैं। मणिपुर की सीमा किस देश से लगती है? म्यांमार से। पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं? नागालैंड, असम और मिजोरम, ठीक है। और वहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? एन बीरेन सिंह। और नए गवर्नर, नई गवर्नर कहिए, अनुसुईया उइके। राजधानी क्या है? इम्फाल। अगला क्वेश्चन, मेघालय के नए Rajyapal कौन हैं? मेघालय की बात हो रही है। मेघालय क्या है मैप में दिखा देते हैं, यहाँ पर ये वाला जो हिस्सा है ये है मेघालय। मेघालय नाम मेघों से पड़ा है, मतलब बादलों की वजह से पड़ा है, बारिश खूब होती है और उसी वजह से नाम है मेघालय। आंसर होगा इसका फागू चौहान। फागू चौहान इससे पहले बिहार के गवर्नर थे और अब मेघालय के गवर्नर का कामकाज उनको दिया गया है। तो मेघालय में किसकी जगह ली है उन्होंने? बी डी मिश्रा की जगह ली है। मेघालय के इससे पहले गवर्नर कौन थे? B D Mishra. B D Mishra को दूसरी जगह भेजा गया है, वो भी बताएंगे आपको, ठीक है। तो अब फागू चौहान हो गए हैं मेघालय के गवर्नर। उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं मुख्य तौर पे फागू चौहान, बीजेपी के विधायक रह चुके हैं वो, ओके। तो मेघालय की बात कर रहे हैं, मेघालय यहाँ पर है, वहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? कॉनराड संगमा। नए गवर्नर फागू चौहान। राजधानी क्या है? शिलोंग। पड़ोसी देश से सीमा लगती है किस देश से? तो यहाँ बांग्लादेश है इधर। पड़ोसी राज्य कौन सा है इसका? तो वो है असम। अगला क्वेश्चन लेते हैं, अब चलते हैं थोड़ी दूर नॉर्थ ईस्ट से अलग। हिमाचल प्रदेश के नए गवर्नर कौन बन गए हैं? नए Rajyapal हिमाचल प्रदेश के, और हिमाचल प्रदेश यहाँ पर है, ये वाला आप मैप में देख रहे हैं यहाँ पर प्यारा भारत है और इसमें ये हिमाचल प्रदेश है। आंसर होगा इसका शिव प्रताप शुक्ल, नए गवर्नर शिव प्रताप शुक्ल। और फोटोग्राफ आप देख रहे हैं, मुख्य तौर पे वो उत्तर प्रदेश के हैं, गोरखपुर जिले के रहने वाले हैं। वो 4 बार विधायक रह चुके हैं, 3 बार केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं।
और मौजूदा समय में वो राज्यसभा सांसद हैं। तो अब उनको हिमाचल प्रदेश का गवर्नर बना दिया गया है। किसकी जगह ली उन्होंने? राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर की जगह ली है उन्होंने। ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश के नए गवर्नर हैं शिव प्रताप शुक्ल। फोटोग्राफ आप देख रहे हैं। मुख्यमंत्री कौन है हिमाचल प्रदेश में अभी? सुखविंदर सिंह सुक्खू। राजधानी क्या है? शिमला। राज्य का गठन कब हुआ था? 25 जनवरी 1971 को, 25 जनवरी 1971 को। पड़ोसी देश से सीमा लगती है किस देश से? तो चाइना से। पड़ोसी राज्य वो यूनियन टेरिटरी कौन है? तो लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा और उत्तराखंड। और अब बात करते हैं लद्दाख की। क्वेश्चन होगा केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के नए उप Rajyapal का नाम बताएं। लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ लद्दाख कौन है? लद्दाख यहाँ पर रहा, सिरमौर देश का। आंसर होगा इसका बी डी मिश्रा। ठीक है, तो बी डी मिश्रा वो भारतीय सेना के पूर्व ब्रिगेडियर हैं, रिटायर्ड ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा। इससे पहले वो अरुणाचल प्रदेश और मेघालय के गवर्नर रह चुके हैं। कहाँ के? अरुणाचल प्रदेश और मेघालय के गवर्नर रह चुके हैं बी डी मिश्रा। फोटोग्राफ में दिखा देना चाहता हूँ, यहाँ रहा फोटोग्राफ। ओके, तो बी डी मिश्रा अब वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के तौर पर उन्होंने जगह ले ली है लद्दाख में। इससे पहले कौन थे लेफ्टिनेंट गवर्नर? राधा कृष्ण माथुर थे। अब नाम आपको ध्यान रखना है बी डी मिश्रा। ओके, राजधानी क्या है लद्दाख के? लेह। और केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा कब मिला था? 31 अक्टूबर 2019 को। पड़ोसी देश से सीमा लगती है किस देश से? चीन, अफगानिस्तान और पाकिस्तान। ठीक है, यहाँ से अफगानिस्तान, इधर पाकिस्तान और इधर चाइना। ठीक है, अब एक एक करके जो सभी राज्य हैं और केंद्र शासित प्रदेश हैं जो तेरह जहाँ बदलाव हुए हैं उन सबको एक एक बार पूरा देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ कौन कौन चेंज हुए हैं, कौन कौन नए हैं। ठीक है, तो बिहार, बिहार में नए गवर्नर हैं राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। झारखंड वहाँ पर हैं सी पी राधाकृष्णन। छत्तीसगढ़ उसके गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? रमेश बैस। आंध्र प्रदेश के गवर्नर नए कौन है? पूर्व जस्टिस S abdul nazeer. सिक्किम के गवर्नर लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? तो retired lieutenant general Kaivalya Trivikram Parnaik. Assam के गवर्नर गुलाब चंद कटारिया हैं। नागालैंड के नए गवर्नर ला गणेशन हैं। मणिपुर की नई गवर्नर अनुसुईया उइके। मेघालय के नए गवर्नर फागू चौहान। हिमाचल प्रदेश के नए गवर्नर शिव प्रताप शुक्ल। ओके, और लद्दाख के बी डी मिश्रा उपराज्यपाल, लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर। तो ये पूरा तेरह जो राज्य और यूनियन टेरिटरी है आपको ध्यान में रखना है। कोशिश यही रही कि आप इस चीज़ को पूरी तरीके से समझ सकें, रटने से ज़्यादा बेहतर है समझ लेना।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा इसका 13 फरवरी को। विश्व रेडियो दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन यूनाइटेड नेशंस रेडियो का पहली बार प्रसारण हुआ था। कब? 1945 को। किस दिन? 13 फरवरी को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस आंसर होगा 13 फरवरी को। किन की याद में? तो सरोजिनी नायडू की जयंती होती है तो उन्हीं की याद में। ओके, और उनका जन्म कब हुआ था सरोजिनी नायडू का? 13 फरवरी अठारह सौ उनासी को, 1879 को। ओके, सरोजिनी नायडू का कई उपनाम भी है, जैसे nightingale of India, Bharat Kokila. Okay, और स्वतंत्रता संग्राम में बहुत ही अहम योगदान था उनका। अगला क्वेश्चन लेते हैं, वर्ष 2023 में अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस कब मनाया गया या मनाया जा रहा है? आंसर होगा 13 फरवरी को। देखिए, दरअसल फरवरी के दूसरे सोमवार को मनाया जाता है और 2023 में 13 फरवरी इसी दिन है। उद्देश्य ये है कि मिर्गी के बारे में सही जानकारी हो सके, प्रचार प्रसार हो के, हो सके। अगर सवाल हो कि राष्ट्रीय मिर्गी दिवस कब मनाया जाता है तो 17 नवंबर होता है। अगला question, press council of India यानी पीसीआई ने किस पत्रकार को राजा राम मोहन रॉय नेशनल अवार्ड के लिए चुना है? आंसर होगा अन्ना भवानी कोटेश्वर प्रसाद, शॉर्ट में उनको एमबीके भी कहते हैं। तो पत्रकारिता के लिए, जर्नलिज्म के लिए जो बेहतर काम किया उन्होंने, उसी के लिए राजा राम मोहन रॉय नेशनल अवार्ड के लिए चुना गया है अभी हाल ही में, और ये अवार्ड उनको 28 फरवरी को दिया जाएगा। तो अभी प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की चेयरपर्सन कौन है? जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई, और प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की वो पहली महिला चेयरपर्सन है। ठीक है, महत्वपूर्ण बात ये रही। तो दोस्तों और भी क्वेश्चन है, उसको कल के Current Affairs में शामिल कर दूंगा। डेली का कंटेंट देखने के लिए ज़रूर आएँ आप Sarkari Job News यूट्यूब चैनल पर, और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लेना और शेयर जरूर कर दीजिए तमाम मित्रों को। ठीक है, मेंबरशिप आपके लिए है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरा डिटेल अवेलेबल है। अब मिलते हैं कल मॉर्निंग को।